नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं शुभी आपके साथ। नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav की सारी प्लानिंग अब ठप पड़ गई है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जिस तरीके से राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की तबीयत की हालत लगातार गंभीर बनी हुई है, ऐसी स्थिति में tejashwi yadav लगातार उनके साथ दिल्ली एम्स में हैं और उनकी सेवा में लगे हुए हैं। ऐसे में अगर हम bihar की राजनीति की बात करें, जिस तरीके से नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने इस बात की प्लानिंग की थी कि किसानों के मुद्दे को लेकर वो आगे बढ़ेंगे, मानव श्रृंखला का निर्माण करेंगे, साथ ही साथ धन्यवाद यात्रा की भी शुरुआत उनकी तरफ से की जानी थी, तो ये तमाम प्लानिंग धरी की धरी रह जाएगी क्योंकि जिस तरीके से लालू प्रसाद यादव की तबीयत लगातार नासाज है और उन्हें डॉक्टर्स की निगरानी में ही रखा जाएगा। खुद tejashwi yadav ने ही अपने Twitter हैंडल से इस बात की जानकारी दी है कि उन्हें सतत इलाज की ज़रूरत है, उन्हें निगरानी में रखना है। ये तमाम बातें लगातार राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को लेकर आ रही है। यानी कि कुल मिलाकर ये बात कही जा सकती है कि उनकी तबीयत की हालत अभी स्थिर बनी तो है, लेकिन कहीं ना कहीं उन्हें डॉक्टर्स की, अपने लोगों के, परिजनों की खास ज़रूरत है इस वक्त। इसी को लेकर आपको बता दें कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की तबीयत जैसे ही गुरुवार शाम से बिगड़ी, वैसे ही नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav, तेज प्रताप यादव और साथ ही साथ राबड़ी देवी भी विशेष विमान से सबसे पहले ये लोग झारखंड पहुंचे। यहाँ यानी कि रांची के रिम्स में उस वक्त लालू प्रसाद यादव इलाजरत थे और वहां से उन्हें लेकर दिल्ली ले जाया गया। लेकिन इन सब के बीच जो धन्यवाद यात्रा की शुरुआत tejashwi yadav की तरफ से की जानी थी, कहीं ना कहीं अब उस पर रोक लग जाएगा। आपको बता दें कि tejashwi yadav लगातार bihar में इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि मध्यावधि चुनाव होंगे और एक बार दोबारा से मुख्यमंत्री tejashwi yadav को बनाया जाएगा। bihar की जनता उन्हें जनादेश देकर मुख्यमंत्री का पद देंगी। इसके अलावा आपको बता दें कि इस धन्यवाद यात्रा के जरिए tejashwi yadav अपनी समीक्षा करने जा रहे थे, यानी कि जिस तरीके से bihar विधानसभा चुनाव में इतने अच्छे गणित आने के बावजूद वो कहीं ना कहीं सत्ता की कुर्सी तक नहीं पहुंच पाए, इसकी टीस लगातार उन्हें सता रही थी। और इसी कड़ी में उन्होंने इस बात का फैसला लिया कि अब वो धन्यवाद यात्रा करेंगे, जनता के बीच जाएंगे, जहां से उन्हें सबसे ज्यादा जनादेश मिला है उस जनता को धन्यवाद करके, और साथ ही साथ जहां पर उनका गणित ठीक ठाक नहीं रहा, अच्छी रिजल्ट नहीं आई, उसको लेकर उन क्षेत्रों में खास दौरा खुद tejashwi yadav करेंगे और वहां की जनता से मुखातिब होकर बातचीत करके उन्हें अपनी ओर आकर्षित करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो ये पूरी प्लानिंग tejashwi yadav की थी और साथ ही साथ जिस तरीके से हर छोटे बड़े मुद्दे को लेकर नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav एक्टिव हैं, इसी कड़ी में किसानों को लेकर भी वो लगातार आंदोलनरत हैं और इस बात की जानकारी वो दे रहे थे कि अब किसानों के मुद्दे को विपक्ष की ओर से उठाया जाएगा और हर संभव मदद जो है वो किसानों के उनकी तरफ से की जाएगी। इसी कड़ी में मानव श्रृंखला का निर्माण भी किया जाना था। इसके लिए समय भी तय किया गया था साढ़े बारह बजे से लेकर डेढ़ बजे तक का। इसमें ये कहा गया था कि हर क्षेत्र में जितने भी rjd के कार्यकर्ता हैं, तमाम विधायक हैं, नेता हैं, सभी लोग खड़े होकर एक मुट्ठी मिट्टी लेकर इस बात का संकल्प करेंगे कि हम किसानों के साथ लगातार खड़े रहेंगे। यानी तो ये तमाम जो प्लानिंग थी वो tejashwi yadav ने कर रखी थी, लेकिन अचानक ही जैसे ही उनके पिता की तबीयत बिगड़ने की खबर सामने आई तो तुरंत tejashwi yadav सब कुछ छोड़ छाड़ कर अपने पिता की सेवा में लग गए हैं। अब ऐसे में लगातार इस बात की भी चर्चा हो रही है कि कहीं ना कहीं ये तमाम जो प्लानिंग है वो धरी की धरी रह जाएगी, ठप पड़ जाएगी, क्योंकि जिस तरीके से अभी लालू प्रसाद यादव को अपने परिजनों की, डॉक्टर्स की खास जरूरत है, ऐसे में tejashwi yadav अभी फिलहाल दिल्ली में हैं। आज 25 तारीख होने को है और जल्द ही वो लौटेंगे, इस बात की जानकारी तो फिलहाल नहीं मिली है। और अगर वो लौट जाते हैं तभी ये प्लानिंग आगे बढ़ेगी, नहीं तो ये सारी प्लानिंग धरी की धरी रह जाएगी। यानी कि जिस तरीके से नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ये सारी प्लानिंग अपने आप को मुख्यमंत्री के तौर पर प्रोजेक्ट करने के लिए कर रहे थे, इस बात की रट लगातार उनके तमाम कार्यकर्ताओं, नेताओं की तरफ से, चाहे हम बात करें rjd के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी की या फिर खुद नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav के बड़े भाई यानी कि तेज प्रताप यादव की, तो वो सभी लोग इस बात की रट लगातार लगाए हुए हैं कि bihar में मध्यावधि चुनाव होंगे और मुख्यमंत्री tejashwi yadav ही बनेंगे। लेकिन कहीं ना कहीं पिता की तबीयत की वजह से ये सारी प्लानिंग धरी रह जाएगी। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।